H.C.F और L.C.M कैसे फाइंड करें, ये चीज़ें agniveer bharti pariksha में भी पूछी जा सकती हैं कि किसी संख्या का H.C.F कितना है और L.C.M कितना है। देखिए हम इसको आसान से आसान से तरीके से कर सकते हैं। हमने क्या करना होता है, अभाज्य गुणनखंड करने होते हैं किसी भी संख्या के। तो सबसे पहले हम बारह को अभाज्य गुणनखंड के रूप में किस प्रकार से लिखते हैं, बारह को तोड़ते हैं, टू दो का भागा कितनी बार, बारह में जाएगा छः बार और छः का जाएगा तीन, तीन में तीन दूनी छः, फिर दो का दो एकम दो, ये कितनी बार गया। तो बारह को हमने क्या लिखा, दो गुणा तीन गुणा दो, तो तीन दूनी छः दूनी बारह। इसी प्रकार से हम पंद्रह का निकाल लेंगे। पंद्रह को तीन पंचे पंद्रह, पाँच कम पाँच, पंद्रह को हमने क्या लिख लिया, तीन गुणा पाँच। और इसी प्रकार से हमने इक्कीस को, इक्कीस को देखिए किस प्रकार से लिख सकते हैं हम, तीन का भागा जाएगा सत्यन इक्कीस और सात का सात एकम सात, इक्कीस को हम लिख सकते हैं तीन गुणा सात। अब H.C.F जो होता है वो तीनों में कॉमन जो संख्या होगी वही H.C.F होगा। देखिए तीनों में कॉमन क्या आ रहा है हमारा, केवल तीन, तो H.C.F हो गया थ्री। और L.C.M क्या होगा, जो तीनों में कॉमन है उसे हम केवल एक ही बार मल्टीप्लाई करेंगे और बाकी बचे सारे अंक को हम गुणा कर देंगे। जैसे तीन गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा सात, गुणा करके देखिए कितना आया, तीन दूनी छः दूनी बारह, बारह पंचे साठ, साठ गुणा सात, सात छक बयालीस, सात छः बीस, पाँच दूनी दस दूनी बीस, तीन साठ, साठ गुणा छः सात छक बयालीस, चार सौ बीस क्या आया, L.C.M आ गया हमारा। और एक आसान सा और तरीका है, एक आसान सा और तरीका है, हम तीनों के साथ एक साथ में हम क्या निकाल सकते हैं, H.C.F और L.C.M भी। देखिए बारह पंद्रह और हमने इक्कीस को क्या लिया, एक साथ लिख लिया। अब हमने ऐसी संख्या सोचनी है जिससे कि तीनों संख्याओं में उसका भाग चले जाए। देखिए दो का तो जाएगा नहीं, क्योंकि दो का भाग किस में जाता है, जिसके इकाई में जीरो दो चार छः आठ और हो उसमें जाता है, और तीन, तीन का तीनों में चले जा रहा है। देखिए तीन का भागा तीन चक्को बारह, तीन पंचे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस। अब ऐसी कोई भी संख्या नहीं बच रही है जिससे कि तीनों में पूरी पूरी बार भाग चले जाए। तो H.C.F क्या, H.C.F क्या हो गया हमारा, सीधे सीधे इन तीन बार पंद्रह और इक्कीस का तीन। देखिए यहाँ भी H.C.F कितना आया था, तीन, और L.C.M कितना हो जाएगा, फिर दो से दे देंगे, दो दूनी चार पाँच सात, फिर दो से एक पाँच और सात, फिर पाँच से दिया एक एक सात, फिर सात से, तीनों संख्याओं का मल्टीप्लाई, पाँच दूनी दस दूनी बीस तीन साठ, साठ गुणा सात, सात छक बयालीस, चार सौ बीस क्या आया L.C.M। आप दोनों विधियों का प्रयोग करके H.C.F और L.C.M निकाल सकते हैं। ये विधि एग्जाम में आपकी बेटर रहेगी ताकि आप इजीली क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर पाओगे। धन्यवाद।